Hello guys, this is Aditya Joshi, welcome back to our channel. बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट था कि भैया टाइम मैनेज कैसे करना है, तो मैं आपको बताता हूँ इस वीडियो में क्विकली कि टाइम मैनेज कैसे करना है। I am psychology major, MBBS student, Unacademy educator और NEET 2024 के लिए मैं आपको गाइड करता आ रहा हूँ। तो टाइम मैनेज करने की ना एक साइकोलॉजिकल ट्रिक होती है जो साइकोलॉजी में भी पढ़ाई जाती है, तो उसके थ्रू मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको एक टेबल बनानी है जैसा कि आपको स्क्रीन में दिख रहा है, और दो टेबल में ना दो हेडिंग्स होने वाली है। फर्स्ट होने वाली है प्रायोरिटाइज, मतलब प्रायोरिटी के हिसाब से, एंड सेकंड चीज़ होने वाली है सेगमेंटलाइज, मतलब सेगमेंट कर देना अपने टाइम को। तो देखो प्रायोरिटी के हिसाब से तीन टाइप के काम आपके पास होने वाले हैं। पहला काम होगा हैव टू डू इमीडिएटली, मतलब जो सबसे ज़्यादा टाइम सेंसिटिव होने वाला है। दूसरा होगा टू डू टुडे, मतलब ऐसा काम जो आपको आज के पूरे दिन में कंप्लीट करना है, लेकिन ऐसा नहीं कि बिल्कुल अभी करने की ज़रूरत है। और तीसरा है can be done later on, मतलब ऐसा काम जो इमीडिएटली करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मतलब टाइम सेंसिटिव काम नहीं है, राइट। अब आ जाता है सेगमेंटलाइज में। इसमें क्या करना है आपको, अपने काम को, जो भी आपका काम है, जो भी टास्क है, जितने भी टास्क हैं, उनको तीन पार्ट में डिवाइड कर देना है। पहला होगा मोस्ट इंपॉर्टेंट, ऐसा टास्क जो आपको करना ही करना है, मतलब ये नहीं करोगे तो आपका दिन अधूरा रह जाएगा, राइट। तो most important task. Second task होने वाला है इंपॉर्टेंट या फिर less important, and third task होने वाला है लीस्ट इंपॉर्टेंट। तो ये हमने छह तरीके से अपने सारे काम को एक दिन में जो जो हमें काम करना है उसको सेगमेंटलाइज कर दिया है। इससे हमें पता चल गया कि काम का लेवल और इंटेंसिटी क्या है, राइट। अब हम देखेंगे कि काम को कैसे मैनेज करना है। देखो टाइम मैनेजमेंट की एक ही ट्रिक है कि आपको पता होना चाहिए कौन सा काम कब करना है, उसी को तो टाइम मैनेज करना कहते हैं। अगर आप एक दिन में सारे काम करने लग गए तो कोई भी काम अच्छे से नहीं हो पाएगा। कुछ काम होते हैं जिसमें आपको ज़्यादा फोकस देना पड़ता है, कुछ काम होते हैं जो जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। तो देखो जो काम आपको इमीडिएटली करना है, मतलब टाइम सेंसिटिव है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट भी है, उसको सबसे पहले करो, ओके, जो आपको येलो बॉक्स में दिख रहा है। अब आ जाते हैं रेड बॉक्स में, जो काम आपको आज करना है लेकिन इमीडिएटली नहीं करना, and it is important but not that important, उसको आप थोड़ी देर बाद करना, ठीक है, डू लेटर। एंड लास्ट में जो काम आप बाद में कर सकते हो, टाइम सेंसिटिव बिल्कुल नहीं है एंड लीस्ट इंपॉर्टेंट भी है, उसको आप कल के लिए छोड़ दो, मतलब आज करने की उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अब आ जाते हैं ग्रीन पेन से जो आपको दिख रहा है उसके ऊपर, जो काम आपको इमीडिएटली करना है, मतलब सबसे ज़्यादा टाइम सेंसिटिव है and it is important but it is not that important, उसको आप क्विकली करने की कोशिश करना, लेकिन सबसे पहला टास्क वो मत करना। अभी एग्जांपल्स के साथ दूंगा तो समझ आ जाएगा, ठीक है। सबसे पहला टास्क वो करना है जो सबसे इंपॉर्टेंट भी है और टाइम सेंसिटिव भी है। लास्ट में ऐसा टास्क जो आज के दिन करना है लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है बिल्कुल भी, उसको तो आप सोने से पहले कर सकते हो, या फिर ज़रूरी नहीं है आज ही करना है, ठीक है, रात में बिल्कुल जब थक जाओ तब करना। अब एग्जाम्पल दे देता हूँ।
आपने सोचा कि भैया आज मुझे मॉक टेस्ट लगाना है और उसका एनालिसिस भी देना है, लेकिन मॉक टेस्ट लगाने से पहले मुझे क्विक रिवीजन भी करना है। क्विक रिवीजन के साथ साथ मुझे देखना है मेरे जो पुराने बैकलॉग्स बचे हैं उनको मैं कैसे हैंडल करूँ, और आज आपने कुछ टास्क दिए मुझे जो मुझे वो भी कवर करने हैं, तो इनको कैसे प्रायोरिटाइज करूँ। क्योंकि यही रहता है, बहुत सारे बच्चे मेरे मेंटोरशिप प्रोग्राम के पार्ट हैं, तो उनके पास भी यही डाउट रहता है कि डेली टास्क कैसे कवर करें, बैकलॉग कैसे कवर करें, मॉक टेस्ट लगाना है तो वो कैसे करें, रिवीजन कैसे करें और एनालिसिस कैसे करें। सबसे पहला जो आपको इमीडिएटली टाइम सेंसिटिव टास्क करना है वो होना चाहिए रिवीजन करने का, ताकि आप मॉक टेस्ट अच्छे से दे सको, राइट। तो सबसे इमीडिएटली करने वाला टास्क कौन सा हो गया, टाइम सेंसिटिव रिवीजन, ताकि हम मॉक टेस्ट में अच्छा फोकस दे सके। अब उसको सबसे पहले करो, वो सबसे इंपॉर्टेंट भी है और सबसे ज़्यादा टाइम सेंसिटिव भी है। सेकंड नंबर पे आपको क्या करना है, मॉक टेस्ट देना है। ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और बहुत टाइम सेंसिटिव भी है, बट सेकंड नंबर पे इसको करोगे तो ये होगा have to do immediately but it is important. तो एक ग्रीन लाइन से जो दिख रहा था, तो फर्स्ट टास्क के बाद आप कर दोगे। इसके बाद आपको एनालिसिस करना है। एनालिसिस का आ जाता है has to do today and it is important, तो इसको आप डू लेटर में डाल दोगे, मतलब शाम को आप करोगे। अब आ जाते हैं बैकलॉग क्रिएशन में। बैकलॉग ऐसा है कि it has to be done today but it is least important, क्योंकि इस समय सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था आपका क्वेश्चन प्रैक्टिस करना, मॉक टेस्ट लगाना, आज के टास्क कंप्लीट करना, तो इसको आप सोने से पहले करोगे। अब आ जाते हैं भैया आपके टास्क कब करें जो आपने आज कंप्लीट करने के लिए टारगेट्स दिए हमें, तो वो ऐसा है कि you have to do immediately but it is important, it is not that important, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट टास्क तुम्हारा आज के लिए था मॉक टेस्ट लगाना, तो ये भी तुम मॉक टेस्ट लगाने और रिवीजन करने के बाद करोगे। तो एक ओवरऑल सीक्वेंस क्या बन के आई, सबसे पहले तुम करोगे रिवीजन अपने वीक एरियाज का, ताकि तुम मॉक टेस्ट में अच्छा प्रिपेयर कर सको। रिवीजन से मेरा मतलब है उन चीज़ों को पढ़ना जो मॉक टेस्ट में पूछी जाने वाली है, उन टॉपिक्स को पढ़ना जो वीक है। सेकेंड चीज़ तुम करोगे मॉक टेस्ट लगाओगे। मॉक टेस्ट लगाने के समय तुम देखोगे अपने आप को टू एंड हाफ आवर से ज़्यादा टाइम मत देना, एंड उसके बाद मॉक टेस्ट का एनालिसिस तुम शाम को करना। एनालिसिस एंड मॉक टेस्ट के बीच में तुम मेरे टास्क एंड टारगेट्स कंप्लीट कर लेना, एंड उसके बाद एनालिसिस करना। एनालिसिस करने के बाद सोने से पहले तुम करोगे बैकलॉग्स। तो देख रहे हो कैसे मैंने सबको टास्क को कैसे एक के ऊपर एक ऐसे अरेंज कर दिया। क्यों कर पाया? क्योंकि मुझे पता था कौन सा टास्क सबसे इंपॉर्टेंट है, कौन से टास्क को सबसे पहले करने की ज़रूरत है। तो इस तरीके से अगर तुम चलोगे तो तुम्हारे टाइम टेबल्स बनाने में भी हेल्प हो जाएगी, तुम्हें पता भी चल जाएगा किस टास्क और टारगेट को कब करना है और कैसे करना है, राइट। वीडियो खत्म होने से पहले सरप्राइज दे देता हूँ। नीचे जाओ डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे एक लिंक मिलेगा, वो है तुम्हारा free full syllabus mock test का। मैंने तुम्हें प्रॉमिस किया था ना कि मैं जो जो हेल्प कर सकता हूँ करता रहूँगा, फ्री में तुम्हें मॉक टेस्ट वगैरह प्रोवाइड करता रहूँगा। तो ये रहा तुम्हारा free syllabus mock test number two. इसको जाओ, इसको सॉल्व करके देखो। ऑलरेडी काफ़ी बच्चों ने सॉल्व कर लिया है। I expect good marks from you. देखो, मैं चाहता हूँ ट्वेंटी मार्च तक ना हम अपने सेफ स्कोर के पास पहुँचने लग जाए, मिड अप्रैल तक हम अपने आइडियल स्कोर के पास पहुँचने लग जाए। तो मॉक टेस्ट से डरो मत, जितने मॉक टेस्ट लगा सकते हो लगाओ, फिर कमेंट करके बताना कितना स्कोर आया। अगेन एक चीज़ और मैं बता देता हूँ, वो मॉक टेस्ट ऐप में जाके होगा, कंप्लीटली फ्री है, आपको कुछ पे नहीं करना इस वाले मॉक टेस्ट के लिए।
बट द थिंग इज, इसमें जो टोटल स्कोर है ना वो आउट ऑफ 800 दिखा रहा होगा, वो उसकी टेंशन मत करो। टोटल स्कोर आपका 720 से ही कैलकुलेट हुआ है। इट्स जस्ट कि आपका इंटरफेस ऐसा है कि हमने सेक्शन बी भी दे रखा है आपको, क्योंकि NEET के जैसा बनाना है ना हमें, तो इसलिए वो 800 दिखा रहा है। इग्नोर दैट, जो आपका स्कोर आता है वो 720 में से। सिली मिस्टेक मत करना, नेगेटिव मार्किंग मत करना, ठीक है। Try your best, give your best, all the best.